हेलो गाइस, आप लोग का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल toppershint पर। तो डेली की तरह हम लोग आज भी मॉर्निंग अपडेट लेकर आए हैं। जितनी भी इंपॉर्टेंट अपडेट आज के न्यूज़पेपर में आई वो सारी की सारी अपडेट हम लोग देखने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। जो भी साथी चैनल पर नए हैं पहले तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आप सभी लोगों को घर बैठे सारी अपडेट सही समय पर मिलती रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। सबसे पहले तो हम बता दें आज जो है बीएड वर्सेस जो है बीएसटीसी विवाद पर आज जो है सुनवाई होने वाली है सुप्रीम कोर्ट में। और आज का जो दिन है वो सभी राज्यों के जितने भी अभ्यर्थी हैं जो बीएड के उनके भविष्य पर आज फैसला हो सकता है। आज उम्मीद है कि आज ऑर्डर भी आ सकता है। तो जो भी अपडेट होगी वो आज मैं बताऊंगा। सीरियल नंबर की बात करें तो पंद्रह नंबर पर जो है केस लगा हुआ है और honourable mister justice Vineet Saran और honourable mister justice J K Maheshwari जो हैं आज इसकी सुनवाई करेंगे। तो आज ये काफ़ी ज़्यादा अपडेट जो है इंपॉर्टेंट है बीएड वाले साथियों के लिए, क्योंकि राजस्थान में बीएड को बाहर किया गया, उसके बाद में हर एक राज्य में जो है परेशानियों का सामना जो है बीएड वाले छात्रों को करना पड़ रहा है। तो ऐसे में आज इसकी सुनवाई होगी और आज जो है इनके भविष्य पर फैसला होगा। लेकिन बिल्कुल परेशान न होइए, आज जो भी अपडेट आएगी इस चैनल के माध्यम से आप सभी लोगों को सही समय पर बता दिया जाएगा, इसलिए आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। चलिए बढ़ते हैं अगली अपडेट की तरफ। जो अगली अपडेट आई है वो आई है छात्रवृत्ति को लेकर के। रिकॉर्ड के आड़ में दब गई छात्रवृत्ति घोटाले की जांच। जिले की 11 शिक्षण संस्थाओं में छात्रवृत्ति घोटाले के मामले में शासन की ओर से गठित की गई जांच भी ठंडे बस्ते में चली गई। शिक्षण संस्थाओं की ओर से दस्तावेज अब तक टीम को उपलब्ध नहीं कराया गया। ऐसे में टीम लौट गई और अब जांच समिति के अध्यक्ष के आदेश का इंतजार है। तो यहां पर आप देख सकते हैं कि जिन छात्रों को स्कॉलरशिप मिलनी चाहिए थी उन छात्रों को स्कॉलरशिप नहीं मिली। तकरीबन अस्सी परसेंट छात्र ऐसे थे जिन लोगों को यूपी स्कॉलरशिप का लाभ नहीं मिला। जाँच के लिए कमेटी आई लेकिन उसकी जाँच भी ठंडे बस्ते में चली गई। यहाँ पर आप देख लीजिए, जिले के शिक्षण संस्थाओं में समाज कल्याण विभाग की ओर से छात्रवृत्ति के आवंटन में तमाम खामियां मिली। इस मुद्दे को आपके अपने अखबार हिंदुस्तान ने उनतीस मार्च के अंक में नियम दरकिनार कर आवंटित हुई छात्रवृत्ति शीर्षक से खबर प्रकाशित की। खबर का संज्ञान लेते हुए तीस मार्च को शासन ने इस पर जांच बैठा दी। जांच टीम ने चार अप्रैल को प्रयागराज में जांच शुरू की। शिक्षण संस्थाओं के प्रबंधकों ने टीम को पुराने दस्तावेज उपलब्ध न कराने न होने की बात कही, जिस पर टीम ने सभी को विकास भवन बुलाया। विकास भवन पहुंचे संस्था संचालकों ने फिर टाला। फिर यहां पर देख लीजिए क्या हो रही है लीपापोती। छात्रवृत्ति घोटाले का मामला गंभीर है। बताया जा रहा है कि कुछ कद्दावर नेताओं के इशारे पर जांच टीम भी सक्रिय नहीं होना चाहती। तारीखों के फेर में जांच को टाला जा रहा है। तो यहां पर आप देख सकते हैं कि बहुत से छात्र ऐसे थे जिनको नहीं मिला, लेकिन बहुत से कॉलेज संस्थान ऐसे थे जहां पर फर्जी तरीके से लोगों को स्कॉलरशिप दिला दिया गया और अब जो है उसकी जांच पर भी कोई असर नहीं पड़ रहा है और जांच करने वाले अधिकारियों पर भी दबाव आ चुका है और वो लोग भी अपनी जो जांच है उसको ठंडे बस्ते में रख दिए हैं। ठीक है, तो ये रही यहाँ पर स्कॉलरशिप को लेकर के अपडेट। अब आप लोग समझ सकते हैं कि यूपी स्कॉलरशिप को लेकर कितना ज़्यादा अत्याचार छात्रों के साथ हुआ है। अब वहीं आ जाते हैं टीजीटी पीजीटी भर्ती दो हज़ार इक्कीस, जिन छात्रों का समायोजन नहीं हुआ था उनके लिए अच्छी खबर है। नियुक्ति से वंचित टीजीटी पीजीटी चयनित अभ्यर्थियों से मांगा प्रत्यावेदन। साक्ष्य सहित चयनित अभ्यर्थियों को पाँच मई तक ईमेल के जरिए देनी है जानकारी। टीजीटी पीजीटी दो हज़ार इक्कीस में चयनित सैकड़ों अभ्यर्थियों को अब तक नियुक्ति नहीं मिल पाई है।
ऐसे चयनित अभ्यर्थियों से अपर शिक्षा निदेशक माध्यमिक ने जानकारी मांगी है। चयनित अभ्यर्थियों को इस संबंध में अपना प्रत्यावेदन साक्ष्य सहित पाँच मई तक साढ़े पाँच बजे अपर शिक्षा निदेशक माध्यमिक को ईमेल पर देना है। ईमेल आईडी भी यहाँ दी गई है। इसके अलावा ईमेल पर भेजे गए प्रार्थना पत्र की मूल प्रति समस्त संगत साक्ष्यों सहित अपर शिक्षा निदेशक माध्यमिक शिक्षा निदेशालय प्रयागराज को निर्धारित तिथि के भीतर पंजीकृत डाक से भी भेजना है। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड टीजीटी पीजीटी 2021 में चयनित लगभग 250 से अधिक अभ्यर्थियों को अब तक कॉलेजों में नियुक्ति नहीं मिल पाई है। चयन बोर्ड से पैनल जारी होने के बाद भी नियुक्ति से वंचित अभ्यर्थी परेशान हैं। परिणाम जारी हो, होने के महीनों बाद भी ये अभ्यर्थी नियुक्ति के लिए दर दर भटक रहे हैं। शिक्षा विभाग के अधिकारियों ने इस मामले पर सख्त रुख अपनाया है। अपर शिक्षा निदेशक माध्यमिक माध्यमिक ने नियुक्ति से वंचित चयनित अभ्यर्थियों से प्रत्यावेदन मांगा है। माना जा रहा है कि अभ्यर्थियों के साक्ष्य सहित प्रत्यावेदन मिलने पर बिना वजह नियुक्ति न देने वाली संस्था प्रमुखों पर कार्यवाही भी की जाएगी। तो यहाँ पर लिखा एक बड़ी अपडेट है, जिन भी छात्रों को अभी तक समायोजन नहीं हुआ है या उनके कॉलेज में नियुक्ति नहीं हुई है, उन सभी लोगों के लिए अच्छी अपडेट यहाँ पर निकल कर आई है। यही अपडेट जो है अगली अपडेट में भी लिखी है कि राहत चयनित अभ्यर्थियों को अब मिलेगी नियुक्ति। तो इसको हम लोग पढ़ चुके हैं, इसको पढ़ने का कोई मतलब नहीं है। अब आ जाते हैं वही अगली अपडेट को लेकर के। स्टाफ नर्स भर्ती परीक्षा, रिक्त सत्रह पदों पर भर्ती पर लगी रोक। हाई कोर्ट ने उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की ओर से कराई गई स्टाफ नर्स भर्ती परीक्षा 2021 के रिक्त सत्रह पदों पर भर्ती प्रक्रिया आगे बढ़ाने पर रोक लगा दी गई है। साथ ही मामले में उत्तर प्रदेश सरकार से जवाब दाखिल करने को कहा गया है। यह आदेश न्यायमूर्ति मंजू रानी चौहान ने प्रीति पटेल व अन्य की याचिका याचिकाओं पर सुनवाई करते हुए दिया है। याची के अधिवक्ता रोहित द्विवेदी ने कहा कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने सैंतालीस पदों पर भर्ती के लिए विज्ञापन निकाला था। उसमें से तकरीबन तीन हज़ार पद पर उसने भर्ती पूरी कर ली है। बाकी रिक्त पदों पर भर्ती के लिए उसने सरकार के समक्ष भेज दिया है। सरकार अब रिक्त पदों पर विज्ञापन निकालकर भर्ती करने की तैयारी में है। कोर्ट ने इस पर रोक लगा दी है और कहा कि अंतिम आदेश के आने तक सत्रह पदों पर भर्ती पर रोक रहेगी। कोर्ट ने मामले में सरकारी अधिवक्ता से जवाब दाखिल करने को कहा है और सुनवाई के लिए नौ मई की तारीख जो है निश्चित कर दी है। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि एक और बड़ी भर्ती पर जो है रोक लगा दी गई है उत्तर प्रदेश में। चलिए वहीं पर आते हैं अपनी अगली अपडेट को लेकर के। तो एपीएस सैकड़ों पद 10 साल से जो है खाली और छात्र जो है इस एपीएस भर्ती की जो मांग है बहुत दिनों से कर रहे हैं। अपर निजी सचिव के सैकड़ों पद एक दशक से खाली पड़े हैं। पुरानी भर्ती पूरी करने और नई भर्ती शुरू करने के लिए अभ्यर्थी उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के लगातार चक्कर काट रहे हैं, लेकिन अभी तक उनकी कोई सुनवाई नहीं हुई। हालाँकि कई बार आश्वासन दिया गया, लेकिन भर्ती अटकी रही। प्रतियोगी छात्र अब हर सोमवार को मुख्यमंत्री जनता दंसर में जाकर प्रार्थना पत्र दे रहे हैं। आयोग ने वर्ष 2010 में जारी विज्ञापन के तहत एपीएस के 250 पदों पर भर्ती की थी। हालाँकि सीबीआई जांच के दौरान इस भर्ती में गड़बड़ी के सबूत मिलने के बाद सीबीआई ने तत्कालीन परीक्षा नियंत्रक प्रभुनाथ के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया और चयनित अभ्यर्थियों के अस्थायीकरण की प्रक्रिया फंस गई। इसके बाद आयोग ने वर्ष 2013 में aps के एक सौ छिहत्तर पदों पर भर्ती के लिए विज्ञापन जारी किया, लेकिन इसमें भी वही गड़बड़ी सामने आई। तो कुल मिलाकर यहाँ पर मैं आपको बता दूं, जो इस पूरे न्यूज का सार है वो यही है कि aps भर्ती जो तकरीबन 10 साल से खाली है, बीच में और भी जो भर्तियां हैं उसमें धांधली के आरोप लगते रहे, भर्तियों को निरस्त किया जाता रहा, ये सारे काम जो है कि होते रहे। लेकिन यहाँ पर जो है अभी भी जो 10 साल से खाली पड़े पद हैं उस पर विज्ञापन नहीं आ रहा है। छात्र हर सोमवार को जाकर जनता दर्शन में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को जो है ज्ञापन भी दे रहे हैं। एक अपडेट यहाँ पर देख लेते हैं इसको। इसमें लिखा है कि aps भर्ती को लेकर प्रक्रिया तेजी से चल रही है, जल्द ही भर्ती शुरू की जाएगी। जो कि जगदीश सचिव हैं उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग को, इन्होंने कहा कि aps भर्ती का जल्द ही विज्ञापन आएगा और जल्द ही जो है भर्ती प्रक्रिया भी शुरू हो सकती है। चलिए वहीं आते हैं अपनी अगली अपडेट को लेकर के। तो अगली अपडेट जो है वो है उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती को लेकर के। बेसिक शिक्षा मंत्री से मिले अभ्यर्थी, उनहत्तर हजार सहायक अध्यापक भर्ती के अभ्यर्थी बेसिक शिक्षा मंत्री से मिले। अभ्यर्थी दुर्गेश शुक्ला प्रसून दीक्षित ने बेसिक शिक्षा मंत्री को बताया कि है, है कि सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी ने कोर्ट के आदेश के आठ माह बीत जाने के बाद एक अवमानना याचिका में जवाब दिया है कि आदेश के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में अपील कर रहे हैं। ठीक है, यहाँ पर आपको मैं बता दूं, बिल्कुल जो एनआईओएस डीएलएड का जो मामला है बिल्कुल ऐसे ही है। कोर्ट ने आदेश दे दिया है छात्रों को, उसके बाद पीएनपी कह रही कि नहीं मैं सुप्रीम कोर्ट जाऊंगा। ऐसे ही एनआईओएस डीएलएड के छात्रों को भी कोर्ट ने आर्डर दे दिया है कि इनको भी प्राथमिक शिक्षक भर्ती और जो है सुप्रीम सॉरी जो है प्राथमिक शिक्षक भर्ती और यूपी टेट में शामिल किया जाए। छात्र उसमें शामिल हुए, लेकिन अब पीएनपी कह रही कि नहीं, अब हमें जो है डबल बेंच में जाना। तो सिर्फ और सिर्फ हर एक भर्ती का सिर्फ एक ही जो है सिद्धांत है कि भर्तियों को फंसाना, और कोई मतलब यहां पर नहीं है। यहां पर लिखा है इसमें प्रदेश भर के लगभग हजारों लोगों का भविष्य निर्धारित होगा। इस शिक्षक भर्ती में न्यायालय ने एक नंबर से वंचित अभ्यर्थियों को नियुक्ति का आदेश दिया था, लेकिन सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी ने अभी तक मामले की एक भी सुनवाई नहीं करवाई है, जिसके कारण तीन साल से हजारों छात्र मानसिक रूप से परेशान हो चुके हैं। अभ्यर्थियों का दावा है कि बेसिक शिक्षा मंत्री ने आश्वासन दिया है कि सरकार की तरफ से जल्द ही मामले की सुनवाई करवाने की पैरवी की जाएगी। ठीक है, तो ये रही आज की अपडेट। अगर आप सभी लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज आप वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर, अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में किसी खास अपडेट के साथ, तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।